नमस्कार, आज इस Video में हम कक्षा ग्यारहवीं की पुस्तक आरोह के पाठ दो मियाँ नसीरुद्दीन नसीरुद्दीन के बारे में पढ़ेंगे। और इससे पहले की चैप्टर जो है, जो पहला पार्ट है नमक का दरोगा, उसके ऊपर मैं Video बना चुकी हूँ। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके दे सकते हैं, वहाँ से आपको लिंक अवेलेबल हो जाएगा। और साथ ही साथ मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं जल्द से जल्द आपकी जो ये चैप्टर है, आपकी जो बुक है, गद्य खंड के और काव्य खंड, साथ ही जो आपकी अदर बुक्स हैं उनको जल्द से जल्द समाप्त करूँ ताकि आप अपना सिलेबस कवर अप कर पाएँ। तो ये जो पाठ है मियाँ नसीरुद्दीन, ये जो हमारी बहुत बड़ी रचनाकार है, लेखिका है, कृष्णा सोबती जी द्वारा रचा गया है। और मियाँ नसीरुद्दीन जो है एक शब्द चित्र है। शब्द चित्र आप समझते हैं कि शब्दों के माध्यम से किसी के व्यक्तित्व को उजागर करना, किसी का चित्र हमारे समक्ष प्रस्तुत करना, और हम हशमत का नामक संग्रह से इस शब्द चित्र को लिया गया है। इसमें खानदानी नानबाई, नानबाई इसको कहा जाता है। खानदानी आप लोग समझते हैं जो बाप दादा जो काम करते आ रहे हैं वही काम जो है बच्चे कर रहे हैं। तो खानदानी नानबाई, नानबाई जो तरह तरह की रोटियां बनाने और बेचने का काम करते हैं। मियाँ नसीरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचि और स्वभाव का शब्द चित्र यहाँ पर हमारे समक्ष प्रस्तुत किया गया है, यानी शब्दों के माध्यम से किसी के व्यक्तित्व को उजागर यहाँ पर किया गया है। मियाँ नसीरुद्दीन अपनी मसीहाई अंदाज से रोटी पकाने की कला, मसीहाई अंदाज यहाँ पर कहा गया है कि यानी अपना जो काम है, जैसे जिस तरीके से एक ईश्वर की इबादत में खो जाना होता है, ईश्वर को याद करना होता है, उसी तरीके से जो मियाँ नसीरुद्दीन है वो अपने काम को एक मसीहाई अंदाज से पकाने की कला और उसे अपने खानदानी महारत को बताते हैं कि कितना वो अपने काम को एंजॉय करते हैं और कितना उनको प्राउड है अपने इस काम पे। उस काम को कोई छोटा नहीं मानते कि रोटी बनाना कोई छोटा काम है, इसमें काम को करना, इस काम को करना उनके लिए ईश्वर की इबादत करने के समान है और वो इस पर बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं। वे ऐसे इंसान का भी जो प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपने पेशे को कला का दर्जा देते हैं, यानी अपने काम को, अपने रोज़गार को कला मानते हैं और करके सीखने को असली हुनर मानते हैं, यानी कुछ करके सीखने को असली हुनर मानते हैं, यानी सिर्फ कुछ आ, सीख लिया और कभी उसको प्रैक्टिस नहीं किया या प्रैक्टिकल लाइफ में, असल लाइफ में कभी उसके साथ जिया नहीं है, बस आ, आसान तरीके से उसको सीख लिया, वो उसको बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करते, किसी तरह की कोई एक्सेप्टेंस वो यहाँ नहीं देते हैं। तो इस तरीके से पाठ का एक संक्षिप्त परिचय है। तो अब हम बिना किसी देरी के इस पाठ के सार की ओर बढ़ते हैं और साथ ही साथ पाठ के अंत में हम इसके प्रश्नोत्तरों की भी चर्चा करेंगे और जो क्वेश्चन आंसर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मैं यही कहूँगी पाठ को अच्छे से समझने के लिए Video को पूरा ज़रूर देखिए और Video अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।
तो ये पाठ है जो इस प्रकार शुरू होता है। बहुत आसान पाठ है। मैं दोबारा कहती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि आपको जितनी इजी लैंग्वेज में आपको समरी दी जाए उतनी ही मैं को इजी उसको करके आपको बताती हूँ, समझाती हूँ। उसके बाद भी आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी बुक से भी उसको अच्छे से समझें, चैप्टर की जो एक डेप्थ एक्सप्लेनेशन है उसको अपने अंदर एक आत्मसात उसका कर ले। तो जो पाठ है कि मियाँ नसीरुद्दीन पाठ एक संस्मरण के रूप में, संस्मरण यानी यादों के आधार पर ये है और इसे कृष्णा सोबती के संग्रह हम हशमत से लिया गया है। इसमें लेखिका ने मियाँ नसीरुद्दीन की वाकपटुता, वाकपटुता यानी बोलने की जो कला है, चातुर्य है, एवं रोटी पकाने की कला में महारत का प्रकाशन डाला, यानी उनकी दो क्वालिटीज़ को यहाँ दिखाया, बोलने में चालाकी, किस तरीके से बात को बोलना है, किस तरीके से बात को घुमाना है, प्लस उनका जो रोटी पकाने की जो कला है, जिसको वो कला मानते हैं, सिर्फ पेशा नहीं कि जिससे मुझे सिर्फ पैसा कमाते हैं, नहीं, जो अपने एक हुनर उसको मानते हैं, उन दो क्वालिटीज़ को यहाँ पर उन्होंने मियाँ नसीरुद्दीन का यहाँ पर हमारे समक्ष उजागर किया है। लेखिका एक दिन मटिया महल यानी दिल्ली जामा मस्जिद के निकट के पास से गुजरती है और उसकी भेंट नानबाइयों यानी तरह तरह की रोटियां पकाने की कला में माहिर व्यक्ति के मसीहा मियाँ नसीरुद्दीन से हो जाती है। मसीहा जिसको गॉड फादर कहते हैं, यानी ऐसा व्यक्ति जिससे सबने सीखा है या सबका वो गॉड फादर है, एक तरीके से उसे कह सकते हैं, जो इन सब में बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, उनसे होती है। और उनकी जो दुकान थी वो गढ़ैया मोहल्ले में है। वहाँ लेखिका आटे के ढेर को सनते देखकर सोचती है कि शायद सेवैयाँ बनाने की तैयारी हो रही है। और जब वो आटा गुना जा रहा होता है और जब वो उसको देखती है तो उसको लगता है यहाँ शायद सेवैयाँ बनेगी, पर उसे पता चलता है कि यहाँ तो छप्पन तरह की रोटियाँ बनाई जाती, छप्पन तरह की। हम तो नॉर्मली एक तरह की रोटी खाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पराठे खा लेंगे, रोटी खा लेंगे, नान खा लेंगे, दस भी नहीं होती अगर हमें वैरायटीज़ भी पता हो तो, दस तरह की भी नहीं होती, रुमाली रोटी, चपाती, ठीक है। तो छप्पन, फिफ्टी सिक्स तरह की रोटियों यहाँ बनाई जाती है। और यह दुकान खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन की है। यानी उसके अंदर एक एक्साइटमेंट जागी, क्यूरियोसिटी जागी, क्योंकि वो खुद तो एक लेखिका ही है, तो वो उसके अंदर जो जिजीविषा है किसी को जानने की वो और भी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। लेखिका ने उनसे पूछा कि क्या वह उनसे थोड़ी देर बात करने का समय निकाल पाएंगे। किससे? मियाँ नसीरुद्दीन से। उन्होंने हाँ में सिर हिला दिया। वैसे वह अखबार वालों को निठल्ला व्यक्ति समझते थे, यानी लेखिका जो है एक पत्रकार ही है, एक तरीके से उनका इंटरव्यू ले रही है, साक्षात्कार कर रही है, उनके बारे में जान रही है, पूछ रही है। तो जो मियाँ नसीरुद्दीन है वैसे इन अखबार वालों को वो निठल्ला मानते हैं कि इनको कोई काम नहीं है तो ये लोग आ जाते हैं, लेकिन फिर भी वो हाँ कर देते हैं। लेखिका उनसे पूछती है कि उन्होंने किस्म किस्म की रोटियां पकाने की कला कहाँ से सीखी, और उनका पहला प्रश्न होता है कि उन्होंने तरह तरह की रोटियां कहाँ से सीखी। इस पर उन्होंने आंखें तरे तरेर कर कहा। आंखें तरेर कर यानी आंखें एक तरीके से कंफ्यूजन की किस तरह का ये क्वेश्चन मुझसे पूछ रही है। और वो जवाब देते हैं कि ये तो हमारा खानदानी काम है, मुझे को सीखने की ज़रूरत नहीं है। ये हुनर उन्होंने अपने बाप दादा से पाया, यानी ये उसके अंदर ब्लड में है, उसको इसको सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जब लेखिका उनसे उसके पिता के बारे में पूछती हैं तब मियाँ नसीरुद्दीन बताते हैं कि हमारे वालिद यानी जो पिता है वो मियाँ बरकत शाही नानबाई गढ़ैया वाले के नाम से मशहूर थे। उनके वालिद अर्थात नसीरुद्दीन के दादा थे अरला नानबाई मियाँ कल्लन। जब लेखिका उनकी नसीहत बताने को कहती है, नसीहत यानी उनकी सीख, उनकी शिक्षा, उन्होंने ये सब कुछ कहाँ से सीखा, तब नसीरुद्दीन कहते हैं कि काम करने से आता है, नसीहतों से नहीं। कि हमें प्रैक्टिकली उस चीज़ को करना पड़ता है तभी हमें आता है। हम किसी से सीख ले, हमने दो दिन के लिए वो सीख लिया, उसके बाद हम वो काम नहीं कर रहे, हम उसकी प्रैक्टिस नहीं कर रहे, तो तब तक वो काम नहीं आता। ठीक है, हमें ये जो चीज़ है, जो हुनर है, जो कला है, ये काम करने से आती है, सीखने से नहीं आती। बहुत कुरेदने पर नसीरुद्दीन एक उदाहरण देकर समझाते हैं। वो उदाहरण देते हैं कि जब बच्चा मदरसे में पढ़ने के लिए बैठाया जाता है तब वो शुरू के जो अल्फाज होता है, जो शब्द होता है, वो बोलना सीखता है। लेकिन अगर हम डायरेक्टली, यानी वो क्रम के अनुसार आगे बढ़ रहा है, लेकिन अगर हम बच्चे को नर्सरी के स्थान पर या स्कूल में हम भेज रहे हैं, नर्सरी की जगह उसको डायरेक्ट थर्ड या फोर्थ क्लास में भेज देंगे तो उसका बेसिक तो जो है कमज़ोर है। ठीक है, फॉर एग्जांपल, एक और एग्जांपल मैं अपनी तरफ से बताती हूँ कि मान लीजिए एक लेडी है, उसको रोटी तक नहीं बनाने आती और वो कुकिंग क्लास ले रही है और डायरेक्ट चाइनीज़ बनाने में हाथ डाल रही है। हमारा जो इंडियन बेसिक फूड है उसको वही नहीं आ रहा जो हमारे घर में बनता है डेली, वो खाती होगी, अपनी मम्मी को देखती होगी, बहनों को देखती होगी या किसी को भी देखती होगी, लेडीज़ को, या रेस्टोरेंट वगैरह में भी खाती होगी इंडियन फूड को, तो वो ही उसको अगर नहीं बनाना आता, वही नहीं पता और वो डायरेक्ट चाइनीज़ पे हाथ साफ करे तो ये इम्पॉसिबल है। और ये प्रैक्टिस से आता है। ठीक है, अगर उसने घर में सारी चीज़ें सीखी होती, उसका इंटरेस्ट होता तो वो कर पाती। तो इसी तरीके से बच्चे को अगर हम नर्सरी छोड़ के डायरेक्ट थर्ड फोर्थ में डाल देंगे तो उसका जो बेसिक है वो ख़राब हो जाएगा। तो आप खुद ही सोचिए कि उस बच्चे की क्या हालत होगी। इसी प्रकार हमने पहले बर्तन धोना सीखा। अब नसीरुद्दीन बना बता रहे हैं कि डायरेक्ट ये नहीं हमारे पिताजी ने हमें छप्पन तरह की रोटियां बनाने सिखा दिया, हमने बेसिक काम सीखा, यानी हमने पहले बर्तन, जैसे होटल मैनेजमेंट का कोर्स होता है, आपको डायरेक्ट कुकिंग नहीं दिखा सिखाई जाती, या आपको डायरेक्ट वहाँ पे मैनेजिंग करने नहीं भेज दिया जाता एज अ मैनेजर या ट्रीट करने गेस्ट को। आपको पहले वहाँ पे बर्तन धोने हैं, टॉयलेट्स क्लीन करने हैं, रूम की मैनेज करके रखना है, कैसे आपको कस्टमर्स के साथ डील करना है, ये सारी बेसिक चीज़ें आनी चाहिए। उसके बाद आप स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हो।
तो हमने पहले बर्तन धोना सीखा, फिर भट्टी बनाना सीखा, भट्टी को आँच देना सीखा, तब जाकर नानबाई का हुनर सीख सके। सीधे सीधे इस हुनर को नहीं सीखा जा सकता। ये नहीं कि किचन में घुसकर डायरेक्ट रोटी बनाना सीख गए। जो गर्ल्स भी होती है या बॉयज़ को भी आजकल पेरेंट्स सिखाते हैं, डायरेक्ट उनको गैस जलाना नहीं सिखा देते, उनको छोटे से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लाइक पहले जैसे चाय बना के दिखाओ या बर्तन साफ करके सिखाना, तो बेसिक से चीज़ें शुरू होती है, ठीक है। तो आप लोगों को भी ये क्लियर होगा क्योंकि आप भी ये सब चीज़ें फेस करते हैं, आपके घर में भी आपके पेरेंट्स जो आपसे हेल्प लेते ही होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बहुत ईजी चैप्टर है, स्ट्रेट लैंग्वेज में है, वो इंटरव्यू ले रही है, वो इंटरव्यू दे रहा है, ठीक है। तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। और फिर लेखिका पूछती है कि यहाँ और भी नानबाई होंगे, कि आप तो हो ही खानदानी नानबाई, आपके जैसे और भी यहाँ लोग होंगे। तब नसीरुद्दीन बताते हैं कि यहाँ बहुत सारे नानबाई हैं, पर खानदानी हमारे सिवा कोई नहीं है, यानी हमारे दादा परदादा सब ये काम करते आ रहे हैं, यहाँ पे ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसके दादा परदादा भी ये काम करते आ रहे हो। वे बताते हैं कि एक बार हमारे बुजुर्गों से बादशाह सलामत ने कोई नई चीज़ बना कर खिलाने के लिए कहा। अब वो अपनी कोई इंसिडेंट बता रहे हैं जो उनकी उन्होंने अपने फादर से या अपने ग्रैंडफादर से सुनी होगी, और वो बताते हैं कि दिल्ली के किसी बादशाह ने ही उनके आ, मतलब पूर्वजों से, उनके बुजुर्गों से किसी ऐसी चीज़ को बनाने को कहा जो आज तक उन्होंने नहीं बनाई हो या उन्होंने नहीं खाई हो। उनकी इच्छा थी कि वह चीज़ ना आग से पके ना पानी से बने, और वह चीज़ हमारे बुजुर्गों ने बनाकर दिखाई और बादशाह सलामत ने खूब खाई और तथा प्रशंसा की, पर वह ना तो उस चीज़ का नाम बता सके और ना बादशाह सलामत का नाम। उन्होंने सारी स्टोरी तो बता दी, सारी हिस्ट्री तो बता दी, लेकिन लेखिका के द्वारा पूछने पर कि वो बादशाह कौन था या उस डिश का नाम क्या था, क्योंकि इंटरव्यू अगर आप किसी का ले रहे हो तो इंटरव्यू में आपको छापना भी पड़ेगा जो वो बोल रहा है, ठीक है। तो वो उन ना उस बादशाह का नाम बता पाए, ना ही उस डिश का बारे में एक्सप्लेन कर पाए। नसीरुद्दीन ने इतना अवश्य बताया कि वे सत्तर वर्ष के हो चुके हैं, यानी एक तरीके से वो इनडायरेक्ट वे में इंडिकेट कर रहे हैं कि मेरी मेमोरी जो है वीक होती जा रही है, तो मुझे नाम याद नहीं आ रहा है। और जो उनके वालिद यानी उनके जो पिता थे उनकी मौत भी जो थी एट्टी ईयर्स में हो गई थी। अब ना जाने उन्हें जितने को इतना समय भी मिले या ना मिले। और आगे वो कहते हैं पता नहीं मैं अपने फादर जितनी एज तक जी भी पाऊंगा या उससे पहले ही मैं मर जाऊंगा। जब लेखिका ने जाना कि उनके बुजुर्गों ने दिल्ली के किस बादशाह के शाही बावर्ची खाने में काम किया, तो वे बोले बाल की खाल निकालने की क्या ज़रूरत है, किसी भी बादशाह का नाम लिख लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता, आपको कौन सा बादशाह के नाम चिट्ठी भिजवानी। यानी वो तो मर चुका, पता नहीं कौन सा बादशाह है, या वो आपके कॉपीराइट क्लेम कर देगा, या वो आपको बोल देगा कि आप मेरा नाम कैसे यूज़ कर रहे हो, राइट। तो आप किसी का भी नाम लिख दीजिए, आपको कौन सा किसी के घर कोई चिट्ठी भिजवानी है या इंटीमेट करना है कि मैं आपका एक किसी की जीवनी के लिए आपका नाम यूज़ करूँ। ऐसे आप किसी का भी नाम नहीं ले सकते ना, है ना।
तो यहाँ पे भी वही बात हो रही है। जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपने किसी बच्चे की नोटबुक ले ली और उसका काम आपने टीचर को अपना बता के शो कर दिया, तो ये गलत चीज़ हुई ना, आप किसी का नाम ऐसे नहीं यूज़ कर सकते। तो यहाँ पर भी वो यही कह रहे हैं कि तुम्हें किसी कौन सा किसी के घर लेटर भिजवाने हैं। फिर वह अपने जो मियाँ नसीरुद्दीन थे वो अपने नौकर बब्बन मियाँ से भट्टी सुलगाने को कहते हैं, यानी भट्टी को गर्म करो, अब रोटियाँ पकाने का टाइम हो गया। उनका कहना है कि वह इन कारीगरों को गिन के मजदूरी देते हैं, दो रुपये मन आटे की और दो और चार रुपये मन मैदे की मजदूरी देते हैं। ठीक है, लेखिका ने पूछा कि वह कौन कौन सी रोटियां पकाते हैं, और फिर लेखिका का अगला प्रश्न था वो किस किस तरह की, जब छप्पन तरह की रोटियां बना रहे हैं तो कौन कौन सी तरह की रोटियां होती हैं। तो जिस पर जो नसीरुद्दीन है वो बताते हैं कि बाकरा खानी, शीरमाल, ताफ्तान, बेसनी, खमीरी, रुमाली, गाँव दी गाँव दीदा तुनकी, गाजेबान आदि। वो बहुत सी रोटियों के नाम बताते हैं। वे ये बताना नहीं भूलते कि तुनकी रोटी पापड़ से भी ज़्यादा महीन होती है। जो तुनकी रोटी किस्म होती है वो पापड़ देखा हमने कितना पतला होता है, उससे भी ज़्यादा बारीक, उससे भी ज़्यादा पतली वो रोटी होती है। अब खाने खिलाने की कदरदान कहाँ रह गए, और आजकल ऐसी रोटियाँ कहाँ मिलती हैं। जैसे कि मैं शुरू में ही बता चुकी हूँ कि हम सिर्फ नौ दस भी मैं ज़्यादा ही बोल रही हूँ, चार पाँच तरह की रोटियों के बारे में ही जानते होंगे। और अब तो तंदूर से निकालो, निकलो और हजम। और अब तो क्या हो गया कि रोटी को तंदूर से निकालो, खा लो और रोटी हजम। किसी को नहीं पता, मतलब अब इतनी नॉलेज नहीं है लोगों को किस तरह की कौन सी रोटी होती है। हाँ, कोई पुराने लोग हो जो अभी तक विज़िट करते हो, ऐसी जगहों पे जाते हो या उनके चल रहा हो तो उनको तो पता होगा, लेकिन अब तो ऐसा तो नहीं है कि मैक्सिमम लोगों को मालूम हो। तो इस तरीके से पाठ यहाँ समाप्त होता है। बहुत ही इजी पार्ट था, आशा करती हूँ बहुत ही आसानी से आपको समझ आया होगा। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के इसके प्रश्नोत्तरों की चर्चा कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा क्यों कहा गया है? तो मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा कहा गया है क्योंकि वह साधारण नानबाई नहीं है, एक खानदानी नानबाई है। अन्य नानबाई रोटी केवल पकाते हैं, पर मियाँ नसीरुद्दीन अपने पेशे को कला मानते हैं। उनके पास छप्पन प्रकार की रोटियां बनाने का हुनर है। वे अपने को सर्वश्रेष्ठ नानबाई बताते हैं। जैसा कि हम पाठ में जान ही चुके हैं, अपने इंटरव्यू के दौरान उन्होंने लेखिका को अपने बारे में बताया था। प्रश्न दो है, लेखिका मियाँ नसीरुद्दीन के पास क्यों गई थी? तो लेखिका मियाँ नसीरुद्दीन के पास पत्रकार की हैसियत से गई थी। वह उनकी नानबाई कला के बारे में जानकारी प्राप्त कर उसे प्रकाशित करना चाहती थी। प्रश्न तीन है, बादशाह के नाम पर प्रसंग आते ही लेखिका की बातों में मियाँ नसीरुद्दीन की दिलचस्पी क्यों खत्म होने लगी? तो बादशाह के नाम का प्रसंग आते ही मियाँ नसीरुद्दीन की दिलचस्पी लेखिका की बातों में खत्म होने लगी, क्योंकि उन्हें किसी खास बादशाह का नाम मालूम ही ना था। वे जो बातें बता रहे थे वह बस सुनी सुनाई थी, उस तथ्य में सच्चाई नहीं थी। लेखिका को डींगे मारने के बाद उसे सिद्ध नहीं कर सकते थे, यानी उन्होंने कहीं कोई कुछ प्रूफ नहीं देखा था, सिर्फ उन्होंने दादा परदादाओं से ये सारी बातें सुनी थी, तो इसलिए उनके खुद के अंदर भी वो कॉन्फिडेंस नहीं था।
अगला प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन के चेहरे पर किसी दबे हुए अंधड़ के आसार देख यह मजमून न छेड़ने का फैसला किया। इस कथन के पहले और बाद के प्रसंग का उल्लेख करते हुए इसे स्पष्ट कीजिए। तो बादशाह का नाम का प्रसंग आते ही मियाँ नसीरुद्दीन की जो दिलचस्पी लेखिका की बातों में ख़त्म होने लगी। उसके बाद वे किसी को भट्टी सुलगाने के लिए पुकारने लगे। तभी लेखिका के पूछने पर उन्होंने बताया वे उनके कारीगर हैं। तभी लेखिका के मन में आया कि पूछ ले आपके बेटे बिटिया हैं, पर उनके चेहरे की बेरुखी देखती तो उनके उस विषय में कुछ ना पूछना ही ठीक समझ गई। यानी वो समझ गई कि मतलब इनके बच्चों से इनकी ज़्यादा बनती नहीं है। और बादशाह वाले इंसिडेंट में हम समझ ही चुके थे कि वो मतलब उन्होंने जो सुना एक तरीके से फेंक रहे हैं, डिंगे हाँक रहे हैं, वही वो बता रहे हैं और ये भी पता नहीं सच है या झूठ। लास्ट प्रश्न है, पाठ में मियाँ नसीरुद्दीन का शब्द चित्र लेखिका ने कैसा खींचा है? तो मियाँ नसीरुद्दीन सत्तर वर्ष की आयु के हैं। मियाँ नसीरुद्दीन का शब्द चित्र लेखिका ने कुछ इस प्रकार खींचा है। लेखिका ने जब दुकान के अंदर झांका तो पाया मियाँ चारपाई पर बैठे बीड़ी मजा ले रहे हैं। मौसमों की मार से पका चेहरा, आंखों में काइयाँ, भोलापन और पेशानी पर मजे हुए कारीगर के तेवर। तो ये जो कहानी है ये अत्यंत सरल है, एक नान बाई के ऊपर है और स्ट्रेट स्टोरी है, ज़्यादा घुमा फिरा कर कुछ नहीं कहा गया है। तो इस तरीके से इस पार्ट के प्रश्न उत्तर भी यहाँ समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ आपको पार्ट अच्छे से समझ आया होगा। उसके बाद भी किसी तरह का डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिए। Video अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।